नमस्कार एक वक्त मुम्ताज और राजेश खन्ना की जोड़ी बड़े परदे पर राज करती थी मुम्ताज ने फिल्मी दुनिया के पहले सूपर स्टार के साथ मिलकर कई यादगार फिल्मे थी उनका करियर जब पीक पर था तब उन्होंने साल 1974 में कई अभिनेताओं का दिल तोड़ते हुए बिजनसमैन मयूर मादवानी से शादी के लिए मयूर से शादी के बाद मुम्ताज फिल्मों से दूर होती चली गई और एक वक्त पर उन्होंने फिल्मों को अलविदा ही कह दिया लेकिन मुम्ताज के कहना था कि अब उन्हें मुख्य भूमिकाओं वाली फिल्मे नहीं मिलेंगी इसका मतलब ये नहीं कि वो मा या आंटी का किरदार निभाएंगी एक रिपोर्ट के मुताबिक मुम्ताज ने फिल्मों में अपने कमबैक को लेकर कहा था मैं शारू खान की मम्मी या अक्षे कुमार की आंटी नहीं बनना चाहती हर किसी का अपना समय होता है, मेरा समय बीच चुका है साल 2008 में आईफा के तरफ से मुम्ताज को सम्मानित किया गया था उस दौरान भी उनसे फिल्मों में कमबैक को लेकर सवाल पूछा गया था जिसके जवाब में उन्होंने कहा था अब वो इतनी आलसी हो चुकी है कि फिल्में नहीं कर सकी मुम्ताज जब अपने करियर के पीक पर थी, तब कई अभिनेताओं का उन पर क्रश था उसी दौरान उन्होंने मयूर से शादी का फैसला किया, जिससे सुनकर खुद राजेश खन्ना बेहत नाराज होए थी मेरे पास रुमैंस का वक्ट नहीं था, मयूर से शादी के बाद मुम्ताज विदेश में बस गई, उनकी शादी शुदा जिंदिगी में उस Alban बड़ा भूचा ला गया था जब झाल